हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखेंगे हम इस तरह के 4tucks blause की कटिंग डिटेल में बताने वाली हूँ आपको। Deep neck के साथ में इसको बनाएंगे हम और इसका साइज़ जो है बयालीस चेस्ट साइज़ है, कमर इसकी साढ़े छत्तीस इंची है, आस्तीन मैंने साढ़े पाँच इंची रखी हुई है। आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं। सामने का गला साढ़े छः है और बैक का गला मैंने बनाया है साढ़े नौ इंची के साथ में। सिलने के बाद में आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। और बैक का गला यहाँ पर तैयार किया है मैंने नौ इंची का साढ़े नौ के साथ में। आप चाहे तो इसमें डोरी लगा सकते हैं, आप चाहे तो इसको बिना डोरी के भी रख सकते हैं। shoulder डाउन की जो दिक्कत होती है वो भी नहीं होगी और इसमें फिटिंग इतनी परफेक्ट आती है। तो किस तरह से मैंने इसकी कटिंग की है यही आपके साथ में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी कि बिल्कुल भी आपके shoulder डाउन की जो दिक्कत होती है वो ना आए, जो आपकी फिटिंग में दिक्कत होती है वो भी बिल्कुल भी नहीं आएगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह की मेरी कटिंग का मेथड। तो आप इसके लिए वीडियो को आपको पूरा देखना पड़ेगा। फिनिशिंग आप इसमें देख सकते हैं, बिल्कुल भी मैंने इसमें आयरन नहीं किया है। सिलने के बाद ही पूरा फिनिशिंग के साथ मैं आपको मैं दिखा रही हूँ उकाई करने के बाद में। तो इसकी कटिंग किस तरह से करते हैं, चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने फैब्रिक ले लिया है और ये कस्टमर ने फैब्रिक मुझे दिया है नब्बे सेंटीमीटर और इसी से हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के लिए कपड़े को हमें इस तरह से डबल में फोल्ड करना होगा, यानी कि जो भी हमारा चेस्ट साइज होगा उसका फोर्थ पार्ट ले लेंगे और उसमें दो इंची प्लस करते हुए इसको कपड़े को हम सेट कर लेंगे। तो आप देखिए मैं इसमें आपको बताने की कोशिश करती हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर नाप जान लीजिए। चेस्ट साइज हमारे यहाँ पर बयालीस है, कमर साढ़े छत्तीस है, लंबाई तेरह इंची की रखेंगे, गला हमारा साढ़े छः है और पीछे का गला साढ़े नौ इंची है। आस्तीन की लंबाई हमारी साढ़े पाँच रहेगी और मोरी हम यहाँ पर रखेंगे छः इंची। इसी मेजरमेंट से मैं आपको इसकी कटिंग बताऊंगी deep neck के साथ में, तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने बारह इंची का ले लिया है, साढ़े दस इंची हमारा फोर्थ पार्ट आ जाता है बयालीस इंची में और यहाँ पर डेढ़ से दो इंची आप मार्जिन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ इंची लिया है। कपड़े को इस तरह से हम सेट कर लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। चैनल पे अभी आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करते टाइम बेल के नोटिफिकेशन को जरूर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अभी यहाँ पर देखिए हम तुरपाई में इसको बनाएंगे। तो तुरपाई में बनाने के लिए नीचे से हमें यहाँ पर डेढ़ इंची एक्स्ट्रा लेना होता है। तैयार लंबाई हमारी तेरह इंची रहेगी और आप इस तरह से भी नाप सकते हैं। आधा इंची हमारा सिलाई मार्जिन हो गया और नीचे से हम इसको लेंगे फोल्ड के। तो मैं नीचे की साइड से आपको बताती हूँ। डेढ़, देखिए डेढ़ इंची नीचे मार्जिन ले लिया हमने फोल्ड के लिए। तैयार लंबाई तेरह, आधा इंची मार्जिन, टोटल हमारे यहाँ पर पंद्रह इंची आ गया। यानी कि आप जो भी तैयार लंबाई रखेंगे उसमें से प्लस आपको दो इंची लेना है अगर आप फुल यहाँ पर तुरपाई में बना रहे हैं। इस लाइन को हमने इस तरह से सीधा कर लिया है। गला हमारा यहाँ पर Deep है, इसके साथ में हम यहाँ पर इसको बनाएंगे। साढ़े नौ इंची की हमें तैयार लंबाई रखनी है। तो यहाँ पर देखिए आधा इंची एक्स्ट्रा लेते हुए दस इंची पे निशान लगा दिया है। तो ये हमने सबसे पहले ले ली गले की लंबाई। इसके बाद में यहाँ पर देखिए गले की चौड़ाई ले लेंगे। तो मैंने की गले की चौड़ाई यहाँ पर ली है सवा दो इंची, यानी कि दो इंची दो पॉइंट लिया है और shoulder ले लिया है यहाँ पर साढ़े पाँच इंची। आर्म होल ले लेंगे यहाँ पर, डीप नेक के साथ में बना रहे हैं तो साढ़े पाँच ही आर्म होल ले लेंगे। इस लाइन को इस तरह से मिलाएंगे और यहाँ पर इसका हाफ सेंटर निकाल लेंगे। सेंटर निकालने के बाद में ऊपर से यहाँ पर तिरछे में यहाँ पर आर्म होल का शेप दे देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा शेप कंप्लीट हो गया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लगा लेंगे यहाँ पर, दो इंची हमारा मार्जिन हो गया। ये देखिए इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक इसका मार्जिन हो गया। अब कमर को हम जो एडजस्ट करते हैं तो आप यहाँ पर कमर का फोर्थ पार्ट भी ले सकते हैं, प्लस टक्स का पॉइंट ले सकते हैं और उसके बाद में आप यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें मार्जिन ले सकते हैं। तो लेकिन मैंने यहाँ पर सिंपल ही रखा है, टक्स का पॉइंट लगा के हम उसको इस तरह से मिला देंगे। गले की लंबाई हमने यहाँ पर तीन इंची ली है, चौड़ाई नीचे की साइड से, और इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पर राउंड का शेप लगा देंगे। तो इस तरह से हमारे बैक पार्ट की यहाँ पर मार्किंग हो जाती है और जो हमने मार्किंग की है इसी पे ही हम इसकी कटिंग कर लेंगे। बताने के लिए मैं हर बात आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है या आपको कोई सवाल होता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डीप नेक में हमारे साथ ज़्यादातर दिक्कत होती है हमारे shoulder गिरने की और हमारी फिटिंग नहीं आती है, कंधे हमारे बार बार गिरते रहते हैं। तो ये इस तरह से आप कटिंग करेंगे तो बिल्कुल भी आपकी ये समस्या नहीं आएगी। चार इंची का निशान लगाया है मैंने यहाँ पर सेंटर से मिलाते हुए टक्स के लिए बैक की, और यहाँ पर देखिए दस इंची की लंबाई में मैंने इस तरह से मार्क ले लिया है। अभी दोनों साइड से हम आधा आधा इंची का यहाँ पर मार्जिन ले लेंगे, पौन इंची भी आप ले सकते हैं क्योंकि चेस्ट साइज यहाँ पर हमारा थोड़ा सा हैवी है, तो इस तरह से आप ले सकते हैं। बहुत मेन पॉइंट होता है यहाँ पर हमारा shoulder और हमारे टक्स के पॉइंट, तो इन चीज़ों को आपको जरूर ध्यान रखना है। बैक पार्ट की कटिंग हो चुकी है हमारी, अभी ले लेते हैं हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट। तो देखिए फ्रंट पार्ट को भी इस तरह से सेट कर लिया है। अब इसकी मार्किंग करते हैं। तो फ्रंट पार्ट पे हमें किस तरह से मार्किंग करनी है, किस तरह से हमें यहाँ पर इसके टक्स के पॉइंट लगाने हैं फोर टक्स के साथ। shoulder हमने यहाँ पर सेवा इस तरह से लिया साढ़े पाँच इंची, आर्म होल भी हमने यहाँ पर साढ़े पाँच इंची ही ले लिया है जिस तरह से हमने बैक पार्ट में लिया था। लाइन को सीधा कर लेंगे हम और फ्रंट पार्ट में हमें थोड़ा सा अंदर की साइड में रखना होता है आर्म होल का जो शेप होता है। अभी देखिए लंबाई जो तैयार रहेगी हमारी यहाँ पर पंद्रह इंची ही ले तैयार रहेगी हमारी तेरह इंची, तो दो इंची एक्स्ट्रा लेते हुए पंद्रह इंची का निशान लगा दिया है। लाइन को इस तरह से हम सीधा कर लेंगे। तो जिस तरह से हमने बैक पार्ट में लंबाई ली थी पंद्रह इंची, सेम इसी तरह से ले ले रही हैं क्योंकि हम इसको तुरपाई में बनाएंगे। अभी देखिए यहाँ पर इस तरह से हमने शेप डाल दिया। गले की चौड़ाई ऊपर से ले लेंगे हम सवा दो इंची और सामने का गला हमारा तैयार रहेगा साढ़े छः इंची, तो आधा इंची मार्जिन प्लस करते हुए इसमें सात इंची का निशान लगाएंगे। गले की जो चौड़ाई होगी वो ढाई इंची लेंगे सामने से और इन दोनों निशानों को आपस में इस तरह से मिला देंगे। यहाँ पर राउंड शेप लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा राउंड शेप लग चुका है। सामने की हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। सेम मार्किंग पे इस पे हम कटिंग कर लेंगे। तो फ्रंट और बैक पार्ट हमारे यहाँ पर कटिंग हो जाते हैं।
एक बार इस तरह से अगर आप कटिंग करेंगे तो आपका जो shoulder गिरने की समस्या होगी वो बिल्कुल भी नहीं होगी, लेकिन साथ ही साथ हमें इसको स्टिच करते समय भी कुछ पॉइंट का ध्यान रखना होता है। वो पॉइंट्स क्या-क्या होते हैं वो आप अभी मेरी नेक्स्ट वीडियो जब आएगी स्टिचिंग की तो वो आप देखिएगा। सेंटर पॉइंट से हम चार इंची का निशान लगाएंगे टक्स के लिए, और देखिए ऊपर से हम निशान लगा रहे हैं साढ़े दस इंची का, जो कि हमारा बस पॉइंट का सेंटर होता है। यहाँ से दो इंची का निशान लगाया, इधर के नीचे की साइड जो आती है हमारी आर्म होल के साइड में, यहाँ पर भी हमने दो इंची का निशान लगाया, इधर की साइड में हमने पौने दो इंची का मार्क लगा दिया। चारों पॉइंट्स को हम इस तरह से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से नीचे की साइड में ले जाएंगे और यहाँ से हम तीन इंची ऊपर की तरफ रखेंगे जो हमारा आर्म होल की साइड में होता है। और इनके जो पॉइंट्स होते हैं हमारे जो टक्स हैं, यहाँ पर हमें आधा इंची से भी कम मार्जिन लेना होता है। यही चीज़ें होती हैं कुछ जो हमारे सिलाई को परफेक्ट बनाती हैं, फिनिशिंग से बनाती हैं। किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है जब आप स्टिच करते हैं तो जिससे कि हमारे ब्लाउज़ की जो फिनिशिंग होती है, जो फिटिंग होती है, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट आती है। कुछ चीज़ें आपको मैं बता सकती हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें जो होती हैं वो आपको प्रैक्टिस से ही समझ में आएंगी। जब आप सिलाई करेंगे, इस आराम से उन चीज़ों को करेंगे, तभी आपको कुछ चीज़ें समझ में आती हैं। लेकिन फिर भी हर बात को मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि जो एक्सपीरियंस होता है वही हम आपके साथ में शेयर करते हैं। देखिए front part back part cut हो चुके हैं। अभी हमें यहाँ पर स्लीव की कटिंग करनी है। स्लीव हमारी तैयार रहेगी साढ़े पाँच इंची, तो उसमें दो इंची हमें प्लस चाहिए। देखिए उधर से नहीं निकलेगी तो यहाँ से हमारा जो कपड़ा एक्स्ट्रा बचा हुआ है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक बार हम इसको और फोल्ड कर लेंगे, यानी कि फोर फोल्ड में रखना है हमें। तो देखिए इस तरह से रख लिया है। अब इसकी लंबाई हमें किस तरह से निकालनी है, ये देखिए आगे की साइड में किनारी है तो ये किनारी का निशान लगा के इसको हम हटा देंगे, कट कर देंगे। अभी देखिए तैयार लंबाई हमारी साढ़े पाँच इंची है, तो आप देख सकते हैं साढ़े पाँच इंची का निशान लगाने से पहले आगे की फोल्ड के लिए लगाएंगे क्योंकि तुरपाई बनाएंगे, फिर हम लंबाई का निशान लगाएंगे और आधा इंची हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा। टोटल हमारा इस तरह से जितना भी आप आ रहा है आप उस तरह से निशान लगाइएगा। अगर आप किनारी फोल्ड कर रही हैं या आगे लेस लगा रही हैं तो आप इस मार्जिन को कम कर सकते हैं। तीन इंची का मार्क लगाया, सीधी लाइन ड्रॉ कर ली, इसका सेंटर निकाला है इस तरह से और यहाँ पर स्लीव का हम शेप डाल देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा बैक पार्ट जो हमारा स्लीव का है वो लग गया है। आधा इंची अंदर की साइड से लगाएंगे, ये हमारे फ्रंट की स्लीव का छांट होगा। अभी सेम मार्किंग पे हम इसकी कटिंग कर देंगे और अंदर वाली जो शेप है वो हमें सिर्फ दो पार्ट्स पे कट करना है। आगे का जो एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था उसकी भी हमने कटिंग कर दी है। मोरी हमारी यहाँ पर छः इंची है और दो इंची हमने यहाँ पर मार्जिन ले लिया है। इस तरह से निशान को मिला देंगे, यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से हमारी स्लीव की भी कटिंग हो चुकी है। अभी हमें कटिंग करनी है आगे की फ्रंट पार्ट की पट्टी के लिए और हमें चाहिए होगी यहाँ पर पाइपिंग। तो देखिए पट्टी के लिए हमने जो गले की साइड से जो पट्टी हमारी बचती है ना, इसी को ही हम यहाँ पर बीच से फोल्ड कर लेंगे और दो पार्ट्स में कट कर लेंगे। एक से हमारी हुक बन, हुक आई की पट्टी बन जाएगी और एक से हमारी आई वाली पट्टी बन जाएगी।
अभी इस कपड़े को हम इस तरह से ओपन करेंगे और यहाँ पर हमें बनानी है, निकालनी है पाइपिंग पट्टी। तो देखिए इसको तिरछे में ही निकालना होता है, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगर आप सीधे में निकाल लेंगे तो हमारी गले की जो फिनिशिंग है वो नहीं आएगी। इस तरह से तिरछे में इंची टेप को रख लिया है मैंने और यहाँ पर सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है। अगर आपको पाइपिंग पट्टी निकालने में दिक्कत आती है तो आप यहाँ पर मार्क भी कर सकते हैं। और ये पट्टी मैंने निकाली है सवा इंची से डेढ़ इंची चौड़ाई में, क्योंकि मैंने यहाँ पर कटिंग कर लेनी है। अगर आप पट्टी कम पड़ती है तो कपड़ा आपके पास एक्स्ट्रा है, आप यहाँ पर पट्टियाँ और भी निकाल सकते हैं। तो फाइनली हमारे यहाँ पर ब्लाउज़ की कटिंग हो चुकी है और इसका स्टिचिंग का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं स्टिचिंग का वीडियो भी आपके साथ में ज़रूर शेयर करूँगी कि ब्लाउज़ सिलते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना है। फ्रंट पार्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं टक्स के साथ में तैयार है, बैक पार्ट भी तैयार है, हुकाई की पट्टी भी है और पाइपिंग भी है। ब्लाउज बनने के बाद में कुछ इस तरह से तैयार हुआ है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।